इंडिया। नमस्कार साथियों, मैं मुकेश परिहार youth academy के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं, वंदन करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं कि हम बाल विकास के जो मेन मेन तीन चैप्टर हैं, जैसे बाल विकास की अवधारणा एवं उसका अधिगम से संबंध चैप्टर नंबर वन, बाल विकास को प्रभावित करने वाले कारक चैप्टर नंबर टू, और चैप्टर नंबर थ्री था आपका बाल विकास के सिद्धांत। आज हम आपके सामने बालकों चैप्टर नंबर चार, चार नंबर का चैप्टर है बालकों का मानसिक स्वास्थ्य और व्यवहार संबंधी समस्या। ठीक है, ये दो वर्ड हैं यहाँ पे, बालकों का मानसिक स्वास्थ्य यानी मानसिक रूप से किस प्रकार से वो बालक स्वस्थ रहता है, ठीक है, और उसका जो व्यवहार होता है उसके संबंधित समस्या क्या है। तो आज हम बालकों के मानसिक स्वास्थ्य और व्यवहार से संबंधित समस्याओं के बारे में इस लेक्चर में, तो ये लेक्चर लगभग तीन या चार भाग में होगा, थोड़ा बड़ा है, इसलिए आज हम बालकों के मानसिक स्वास्थ्य के बारे में पढ़ेंगे। व्यवहार संबंधी समस्याएं आने वाले वीडियो में रहेगी। ठीक है, तो बालकों के मानसिक स्वास्थ्य के बारे में हम पूरा जनरल आइडिया लेते हैं, किस प्रकार के इसमें चीज़ें रहती हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम आगे। आज हम सबसे पहले बढ़ते हैं कि बालकों में मानसिक स्वास्थ्य एवं व्यवहार संबंधी समस्या में मानसिक स्वास्थ्य का अर्थ क्या होता है, मीनिंग ऑफ mental health. यानी अगर सही शब्दों में कहा जाए तो mental health का मतलब होता है मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति। इस पूरे पाठ में अगर आपने mental health यानी मानसिक स्वास्थ्य को अगर एक वर्ड से पढ़ा है कि मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति, तो आपको इस चैप्टर में कहीं पर भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। जैसे कि आज का युग चिंता एवं तनाव का युग है। आज का जो युग है वो क्या है? चिंता एवं तनाव का युग। इसके परिणाम स्वरूप मनुष्य के समक्ष मानसिक स्वास्थ्य संबंधी गंभीर समस्याएं उत्पन्न। मानसिक स्वास्थ्य का मतलब होता है मानसिक रूप से असंतुलित है, उसके अंदर चिंता आ जाती है, उसके अंदर व्याकुलता आ जाती है, उसके अंदर भगनाशा आ जाती है, उसके अंदर बिल्कुल मानसिक द्वंद्व आ जाता है। ये जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ, ये चीज़ें हो जाना, इसका मतलब होता है वो मानसिक रूप से अस्वस्थ है। समझ पा रहे हो मेरी बात को? एक व्यक्ति के अंदर मानसिक असंतुलन होना, इसका मतलब होता है उसके अंदर चिंता आ जाना, उसके अंदर टेंशन आ जाना, उसके अंदर मानसिक द्वंद्व आ जाना, उसके अंदर भगनाशा आ जाना, उसके अंदर मानसिक द्वंद्व आ जाना, ये इस प्रकार की जो समस्याएं होती है ये मानसिक अस्वस्थ व्यक्ति की लक्षण होते हैं। ये मानसिक अस्वस्थ जो व्यक्ति होता है वो उसमें दिखाई देती है। तो यहाँ पर जो चीज़ें होती हैं, तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि आज का युग चिंता एवं तनाव का युग है। बिल्कुल है, क्योंकि दिन भर उसको सुबह से शाम तक अपने जीवन को, अपने जीवन के निर्वाह को, अपने अस्तित्व को बचाने के लिए जीवन भर संघर्ष करना पड़ता है। और संघर्ष करने के साथ साथ उसका जो मानसिक स्वास्थ्य है उसके गंभीर समस्या, क्योंकि यहाँ पे कॉम्पिटिटिव एरा है, आपको किसी एक चीज़ को ख़त्म करके दूसरी चीज़ से आगे निकलना है। तो ये जो कॉम्पिटिटिव, जो एक प्रतियोगितात्मक जो संसार है, उस संसार में आगे रहने के लिए जो उसका मानसिक स्वास्थ्य स्वास्थ्य है वो स्ट्रोंग होना चाहिए। और वो कभी-कभी क्या होता है, चिंता और तनाव में वो मानसिक रूप से अस्वस्थ हो जाता है। ठीक है, आपकी जीवन की जो भी बीमारी, आपको बोले हार्ट अटैक हो रहा है, आपके अंदर कुछ भी चीज़ हो रहा है, वो सारी चीज़ें मानसिक रूप से आपका जो मस्तिष्क है, उस मस्तिष्क में अगर किसी प्रकार की कोई समस्या है तो उसका जो साइड इफेक्ट होता है वो साइड इफेक्ट सारी बीमारियां होगा। ध्यान रखिएगा। इन समस्याओं की पहचान निदान आज की महत्वपूर्ण आवश्यकता है। भाई सबसे बड़ी बात तो कभी-कभी क्या होता है, मानसिक रूप से अस्वस्थ व्यक्ति की पहचान भी नहीं हो पाती। मतलब आदमी के मन में बहुत चल रहा है। अच्छा एक बात बताइए, बुखार आ रहा है तो टेम्परेचर हो रहा है, उसको अंदर कुछ हो रहा है, पर मानसिक रूप से अस्वस्थ व्यक्ति क्या होता है, बिल्कुल गुमसुम रहता है, कुछ पता ही नहीं चलता। तो बहुत सारे लोगों को उसको पता ही नहीं चलता है कि उसके अंदर कुछ चल रहा है। तो मानसिक रूप से अस्वस्थ व्यक्ति की पहचान और उसकी जो निदान है उसको महत्व आवश्यकता है, बहुत ज़रूरी चीज़ है। पूरा विश्व शारीरिक स्वास्थ्य के साथ साथ मानसिक स्वास्थ्य पर भी विशेष ध्यान दिया जा रहा है। पूरा स्वास्थ्य, क्योंकि पहले क्या था, फिजिकल हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट थी। फिजिकल हेल्थ मतलब सुबह उठिए पाँच बजे, बिल्कुल आप जिम जाइए, एक्सरसाइज करिए, वॉकिंग करिए, वो तो है ही है, पर आज की तारीख में mental health भी बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके ऊपर भी ध्यान दिया जा रहा है। हम बात करते हैं W H O. W H O देखिए, अभी कोरोना का समय चल रहा है और अब हम आप पता है आपको, भारत के जो स्वास्थ्य मंत्री है डॉक्टर हर्षवर्धन, वो अभी डब्ल्यू एच ओ के चेयरमैन बने। तो डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन भी इस पे बहुत जोर देता है कि मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति ही इस देश की और अपने समाज की, अपने परिवार का कल्याण कर सकता है। मानसिक स्वास्थ्य से आशय है मानव का अपने व्यवहार में संतुलन। ध्यान से सुनिए, मानसिक स्वास्थ्य का मतलब होता है मानव का अपने व्यवहार में अगर संतुलन अगर हो रहा है तो वह मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति है। कैसे देखिए, आप थोड़ा सा आप जिक्र करिए कैसे मानसिक मानव अपना व्यवहार में संतुलन कैसे, जैसे कि थोड़ी देर के लिए जहां पर उसको हंसी जैसा माहौल दिखता है वहां पर उस हंसी के साथ वो घुल मिल जाए। ठीक है, एक व्यक्ति है, शादी का माहौल है तो शादी के माहौल में वो मुंह सुमड़ा करके बैठा रहता है। जहां पर गमगीन माहौल होता है वहां पर कभी-कभी वो फोन पे आ रहा है और ठहाके लगा के बातें करने लग गया। तो कहीं ना कहीं जो उसका मन है, उसका जो व्यवहार है, वो वर्तमान स्थिति से संतुलन में लेकर नहीं चल पाता है, इसलिए वह व्यक्ति मानसिक रूप से अस्वस्थ कहलाता है। तो मानसिक मानव का अपने अगर जो नेचर है, अगर उसमें बैलेंस है, तो वही मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति है। चलते हैं आगे।
यह संतुलन प्रत्येक अवस्था में बना रहना चाहिए। ये बात भी सही है भाई, आपका जो मानसिक संतुलन है ये प्रत्येक अवस्था में बने रहना चाहिए। इस प्रकार का मानसिक स्वास्थ्य व्यक्ति की दशा एवं लक्षण है। अगर उसकी जो दशा है और उसका जो लक्षण है अगर वो हर परिस्थिति में बना नहीं रहता है तो इसका मतलब होता है वो मानसिक रूप से असंतुलन है। और आपने देखा होगा ये मानसिक रूप से असंतुलन वाली बात या मानसिक रूप से अस्वस्थ व्यक्ति, मैं कह रहा हूँ आज की तारीख में 10 में से 8 लोग मानसिक रूप से अस्वस्थ व्यक्ति हैं। ध्यान रखिएगा, बहुत बड़ी बात कह रहा हूं मैं। हर व्यक्ति मानसिक रूप से अस्वस्थ व्यक्ति है लगभग 10 में से 8 यानी 80% लोग। आपने देखा हो कई सारे लोग थोड़ी सी बात कहते हैं ना बहुत भभक जाते हैं, बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं। कभी-कभी लोग बहुत ज़्यादा ठहाके लगा कर हंसते हैं, उनको पता ही नहीं चलता क्या करना है, कब कितना हंसना है। मतलब बहुत सारी चीज़ें क्या होती हैं। तो आज के इस समाज में लड़ाइयों का कारण क्या हो रहा है, मैंने किसी को बाय the way कुछ मजाक कर दिया तो वो मजाक सहन भी नहीं कर पाता है, मतलब उसका मानसिक रूप से अस्वस्थ है वो, ध्यान रखिएगा। पर हम क्या मानते हैं, ओ चलो होगा, और यही उसके व्यवहार में धीरे धीरे उतर जाता है और वो उसी प्रकार का उसका व्यवहार बन जाता है। फिर हम बोलते हैं अरे यार बहुत चिड़चिड़ा आदमी है यार, बहुत ही बेकार आदमी है यार, कुछ भी कर देता है। तो फिर हम क्या होते हैं, उससे कन्नी काटने लग जाते हैं। पर कहीं ना कहीं वो मानसिक रूप से अस्वस्थ व्यक्ति है, उसकी पहचान और निदान आवश्यक है। पर ये सबकी, हमारे समाज की, अपने दोस्तों की, हमारे विश्व की और ये सारी देश की जिम्मेदारी है, क्योंकि मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति ही इस विश्व का कल्याण कर सकता है। चलिए चलते हैं हम आगे। तो आज अभी इस पैराग्राफ में आपने क्या पढ़ा, मानसिक स्वास्थ्य का अर्थ। ध्यान से सुनिए, क्या पढ़ा आपने, मानसिक स्वास्थ्य का अर्थ। ये अर्थ एक जनरली है जिससे इस चैप्टर की आत्मा आपके हाथ में आ गई है कि हाँ भाई हमें क्या पढ़ना है, क्या रहेगा। तो पढ़ना क्या है भाई, मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति के लक्षण क्या होते हैं, उनके निदान क्या होते हैं, मानसिक रूप से अगर अस्वस्थ व्यक्ति हो जाए तो उससे क्या-क्या बीमारियां हो सकती हैं, तो क्या-क्या छोटी-छोटी चीज़ें अपने को पढ़ना, समझ पा रहे हैं। इस चैप्टर को अगर एक बार भी आपने सही ढंग से पढ़ लिया तो आपके मन में पूरी तरह से समा जाएगा। चलिए बढ़ते हम आगे। मानसिक स्वास्थ्य की परिभाषा मैंने फिर बताया आपको कि मानसिक स्वास्थ्य को आपको पढ़ना है, मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति या व्यवहार में उसका संतुलन। किसी मानव का उसके व्यवहार में संतुलन ही मानसिक स्वास्थ्य है। तो एक आदमी जो मानसिक रूप से स्वस्थ है, अपने व्यवहार में संतुलित काम करता है, उस आदमी के बारे में परिभाषा यहाँ पे पढ़ना है। तो यहाँ पे हेडफील्ड बोलते हैं सबसे पहले मानसिक स्वास्थ्य संपूर्ण व्यक्ति का पूर्ण एवं सामंजस्य के साथ कार्य करना है। एक मानसिक स्वास्थ्य जो होता है, एक आदमी का जो मानसिक स्वास्थ्य होता है वो संपूर्ण व्यक्तित्व का पूर्ण सामंजस्य के साथ कार्य करना है। <clears throat> यानी उसका जो पर्सनैलिटी है वो अगर किसी सामंजस्य, अच्छा सामंजस्य का इंग्लिश में होता है एडजस्टमेंट, क्या होता है? एडजस्टमेंट। अब एडजस्टमेंट का मतलब क्या होता है? भाई कोई चीज़ें एडजस्टमेंट कर लेता है। जैसे कि हम थोड़ी देर के लिए एक बस में बैठे हैं, अपन को एक सीट मिल गई बिल्कुल खिड़की वाली, तो अपन चाहते हैं कि अपने पास में कोई आदमी बैठे ही नहीं, ये चाहते हैं अपन। नहीं बैठे तो बिल्कुल थोड़ा सा कि साफ सुथरा आदमी बैठे, है ना। लड़के तो चाहते हैं कि लड़की बैठ जाए कोई, तो इस प्रकार से। पर क्या होता है, हम मानसिक स्वास्थ्य अगर संपूर्ण व्यक्तित्व का पूर्ण सामंजस्य के साथ कार्य करना, यानी इसका मतलब होता है वो एडजस्टमेंट कर लें। कभी कभी क्या होता है, बस में दो, एक सीट पे दो बैठ गए, ठीक है। कभी कभी क्या होता है कि एक बूढ़ा आदमी है, तो अगर हम तीन भी बैठ सकते हैं, अगर बैठ सकते हैं तो सामंजस्य करना चाहिए। तो इस प्रकार का जो सामंजस्य उस जिस व्यक्तित्व के अंदर होता है वही आदमी मानसिक रूप से स्वस्थ है। अर्थात संपूर्ण व्यक्तित्व की पूर्ण एवं संतुलित क्रियाशीलता को ही मानसिक स्वास्थ्य कहते हैं। मानसिक स्वास्थ्य का मतलब मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा लेडल हेड फील्ड हो गया। हेड का मतलब क्या होता है? उसका जो मस्तिष्क है वो बिल्कुल क्या होना चाहिए? फील्ड में होना चाहिए। फील्ड का मतलब होता है सामंजस्य में होना चाहिए। लेडल, लेडल का मतलब क्या होता है? धरातल। देखो लैंड, लेडल बना लैंड से, तो लैंड का हो गया धरातल, धरातल शब्द आ रहा है यहाँ पे। तो मानसिक स्वास्थ्य से अभिप्राय वास्तविकता के धरातल पर वातावरण से पर्याप्त समायोजन करने की योग्यता। देखिए वास्तविकता का धरातल होना चाहिए, ऐसा नहीं कि वो हवा में जैसी बातें करे। भाई जो वास्तविक है वो वास्तविक है ना, ऐसा ऐसा होना चाहिए। और वास्तविकता, जो वास्तविकता के ऊपर बात करता है वही आदमी मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति कहलाता है। तो मानसिक स्वास्थ्य से अभिप्राय क्या है? वास्तविकता के धरातल पर वातावरण से पर्याप्त समायोजन करने की योग्यता है। तो वातावरण से जो वास्तविकता के धरातल, तो यहाँ पर लेडल, लेडल का लैंड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? लैंड। लैंड, लैंड का मतलब क्या होता है? धरातल। और धरातल का मतलब क्या होता है? जमीन। तो जमीन, लैंड मतलब धरातल हो गया। तो मानसिक स्वास्थ्य से अभिप्राय वास्तविकता के धरातल पर वातावरण से पर्याप्त समायोजन करने की योग्यता है। चलिए आगे चलते हैं हम। कुप्पू स्वामी एक भाई साहब है, वो बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसके बारे में बात करते हैं। कुप्पू स्वामी जी ये बोलते हैं, मानसिक स्वास्थ्य का अर्थ दैनिक जीवन में भावनाओं, इच्छाओं, महत्वाकांक्षाओं एवं आदर्शों में संतुलन बनाए रखने की योग्यता है। अगर आप अपनी भावनाओं को कंट्रोल कर लेते हैं, भावनाओं को कंट्रोल करने का मतलब क्या होता है? भावनाओं में संतुलन क्या? जैसे भावनाएं आपकी, खुशी का भाव, सुख का भाव, दुख का भाव, ये भावनाएं सभी, ये भावना, इन भावनाओं को आप बैलेंस करके रखते हैं। जहां पर आपको बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है वहां पर अपने खुशी को थोड़ा कंट्रोल करना पड़ेगा आपको, नहीं तो लोग पागल कहेंगे आपको। जहाँ पे बहुत ज़्यादा जैसे कि गमगीन माहौल हो गया, आपका कोई नियर एंड डियर कोई एक्सपायर हो गया, मर गया, तो वहाँ पर भी अपनी भावनाओं को आपको कंट्रोल करना पड़ेगा। ठीक है, ये एक जीवन का सत्य है, जो आया है वो गया है। ठीक है, शादी हो रही है तो ठीक है, होती है, सबकी होती है, भाई आप ही की हो रही है, तो आप ऐसा नहीं कि वहीं पे जाकर झूम रहे, तो अपनी भावनाओं को अपने सुख, अपने दुख, बहुत ज़्यादा कभी-कभी नुकसान भी हो जाता है तो दुख होता है, उस दुख को भी बिल्कुल नियंत्रण में रखना है। तो अपनी भावनाओं को कंट्रोल करना, अपनी इच्छाओं को भी कंट्रोल करना है। इच्छा मतलब होता है जैसे कि कहीं गए, बफेट में गए खाना खाने के लिए, भाई छोटे-छोटे बच्चों के बारे में बात कर रहे हैं क्योंकि ये अभी ये जो चैप्टर है हमारा लगभग अठारह साल तक के बच्चों के लिए, तो इच्छा है क्या हो रही है, और कभी देखा नहीं गुलाब जामुन वहाँ पर जाके ना टूट पड़े। अभी इच्छा है आप ही के खाने के लिए, पर अपनी इच्छाओं को थोड़ा सा अभी कम रखिए। महत्वाकांक्षा और अपने आदर्श, इन सब में जो संतुलन बनाए रख रहे हैं, योग्यता है, वही है आपके क्या है, मानसिक स्वास्थ्य। इनका अर्थ जीवन की वास्तविकताओं का सामना करना तथा उनको स्वीकार करने की योग्यता है। यानी जीवन की जो रियलिटी है उसका सामना करने की आप में हिम्मत होना चाहिए। जीवन की वास्तविकता है, अभी कोरोना आ गया, कोरोना आने के बाद अगर बाय the way आपकी और किसी जॉब में हो, प्राइवेट जॉब में हो, और प्राइवेट जॉब में आने के बाद क्या होता है, आपकी जॉब का चली गई, तो उन वास्तविकताओं को सामना करना तथा तो उनको एक्सेप्ट करने की योग्यता आपके अंदर होना चाहिए। ठीक है भाई, वास्तविकता तो है और जो है वो उसको आप नकार नहीं सकते। वो ये कोरोना आ गया ना, मैं तो लॉकडाउन चल गया ना, मैं तो बर्बाद हो गया ना, मैं तो ये हो गया, नहीं, सबके साथ है वास्तविकता, ये वास्तविकता है, इस वास्तविकता को आपको स्वीकार करना है। चलिए आगे चलते हैं। तो आपने यहाँ पे तीन परिभाषाएं पढ़ी, उन तीनों परिभाषाओं को एक बार और हम देख लेते हैं। देखिए, हेड फील्ड, फील्ड का मतलब क्या हो रहा है, धरातल। यहाँ पे हेड फील्ड का मतलब हेड, हेड से करिए। देखिए मैं आपको तीनों परिभाषा के साथ याद करा देता हूँ। हेड, हेड का मतलब होता है मानसिक। क्या होता है? मानसिक। तो मानसिक रूप से जो आदमी होता है वो क्या हो रहा है, फील्ड, यानी मानसिक स्वास्थ्य संपूर्ण व्यक्ति का पूर्ण सामंजस्य के साथ क्या करना, ठीक है। तो ये हो गया मानसिक। दूसरा हो गया लेडल, मतलब होता है धरती, और कुप्पू स्वामी का मतलब हो गया स्वामी जी। अब स्वामी जी के अंदर क्या होती है, भावनाएं, इच्छाएं, महत्वाकांक्षाएं, इन सब में बैलेंस है। भाई स्वामी जी किसको कहेंगे? कोई भी आदमी स्वामी बन गया, कोई भी आदमी साधु बन गया, तो उसके अंदर इच्छाएं, भावनाएं, महत्वाकांक्षा और आदर्श क्या होता है, बैलेंस अवस्था में होता है। तो स्वामी जी बैलेंस अवस्था में, लेडल धरातल से पर्याप्त समझना, और हेडफील्ड का मतलब होता है मानसिक रूप से समस्त व्यक्ति जो होता है सामंजस्य करता है, ठीक है। तो इस प्रकार से तीनों चीज़ें आप याद कर सकते हैं। तो इसकी तीन परिभाषाएं, आशा करता हूं कि आपको समझ में आई होगी। अब हम चलते हैं आगे। मानसिक स्वास्थ्य के उद्देश्य क्या है? भाई मानसिक रूप से अगर कोई स्वस्थ व्यक्ति है तो उसके उद्देश्य क्या होंगे? मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति का मतलब होता है, उद्देश्य का मतलब होता है अगर मानसिक रूप से कोई स्वस्थ व्यक्ति है तो वो कौन-कौन से लक्ष्य को प्राप्त कर लेता है, भाई उद्देश्य। तो मानसिक स्वास्थ्य के उद्देश्य क्या क्या है? देखो एक चीज, अधिक प्रभावोत्पकता और संतुष्टि। देखिए अगर कोई मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति है तो उसका जो प्रभाव है वो प्रभाव भी बहुत रहेगा। देखिए आपने देखा हो कुछ लोग बड़े शांत होते हैं, बड़े प्रिय होते हैं, ना उनको कभी दुख से कोई फर्क पड़ता है, ना कभी कोई सुख से बहुत ज़्यादा कोई फर्क पड़ता है, बस वो अपने मन में खुश रहते हैं, बिल्कुल एक बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट नहीं रहते हैं, उत्तेजित नहीं रहते हैं और संतुष्ट रहते हैं, कंटेंट, बहुत ही संतुष्ट रहते हैं। उनके पास जो आ रहा है उनको पता है हमने अपने हंड्रेड परसेंट मेहनत करी, और हंड्रेड परसेंट मेहनत करने के बाद हो सकता है कभी-कभी परिणाम उस हिसाब से नहीं आए, उसके बावजूद भी वो कंटेंट होते हैं, क्या रहते हैं, संतुष्ट होते हैं। अब चलते हैं जीवन की वास्तविकता को स्वीकार करना। यस, एक मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति का उद्देश्य वही होता है कि क्या होता है, वो अपने जीवन की वास्तविकता को स्वीकारता है। भाई आपने एक फैक्ट्री शुरू कर दी, चलो ठीक है थोड़ी देर के लिए, वास्तविकता क्या है, आपने अपना एक टेंट का बिजनेस शुरू किया, ठीक है, टेंट, अरे टेंट तो चलो ठीक है, अब तो बाजे का बिजनेस करो, एक बैंड बाजे का बिजनेस आपने शुरू किया और आपने सोचा कि यार इस साल तो है ना बहुत शादी होने वाली है। आपने क्या किया, सभी लोगों के लिए और अपना नया बैंड लेके आया और गांव-गांव में बिल्कुल एकदम पूरी तरह से कर दिया। अब पता चला कि मार्च से तो लॉकडाउन हो गया। आज आप सोचिए मई महीना चल रहा है, मई के अंत में चलते हैं, अभी तक शादी एक भी नहीं हुई है, तो आप कल्पना करिए आपकी बैंड की हालत क्या होगी। ध्यान से सुनिए, ध्यान। तो आपका बिजनेस क्या हो गया, ठप हो गया। वो एक रियलिटी है, पर आपने क्या किया, बहुत सारे इस रियलिटी में ख़त्म हो जाते हैं और सुसाइड तक का कदम उठा लेते हैं। ध्यान रखिएगा, ये मानसिक रूप से अस्वस्थ व्यक्ति के ही कारण होता है। बहुत सारे लोग इस प्रकार से करते हैं कि मैं तो लौट गया, हो सकता है उसने दो चार लाख रुपए कहीं से कर्ज लेकर काम किया हो। नहीं, यहाँ से आपको वास्तविकता से स्वीकारना पड़ेगा, इस वास्तविकता को आपको एक्सेप्ट करके और आगे चलना पड़ेगा। तो जो आदमी मानसिक रूप से स्वस्थ रहेगा वो अपनी वास्तविकता को भी एक्सेप्ट करेगा, स्वीकार करेगा। और व्यक्तियों का आपसी सामंजस्य, यानी अपने आप में मन में वो अगर सामंजस्य बना के रखेगा तभी ये सारी चीज़ें हो सकती है। तो ये हो रहा है आपका को व्यक्तियों का आपसी सामंजस्य। तो यहाँ पे अगर वो प्रभावात्मकता, यानी वो उसके अंदर वो इफेक्टनेस आएगा, कंटेंट होगा, वो वास्तविकता को स्वीकार करेगा और आपसी सामंजस्य बना रखेगा, वही मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति के उद्देश्य। ठीक है, चलते हैं हम आगे। अच्छे मानसिक स्वास्थ्य के लक्षण तथा प्रकृति। ठीक है, आज का यह हमारा यहाँ तक पढ़ेंगे हम। अच्छे मानसिक स्वास्थ्य, nature of symptoms of good mental health, यानी कैसे हम पहचानेंगे कि यार ये व्यक्ति जो है बिल्कुल मानसिक रूप से स्वस्थ है। पहचानने के बाद वो देखिए, हम बात करते हैं पहली चीज, बालकों के लक्षण। भाई एक चीज़ है बालक की हो, हम यहाँ पे ध्यान रखिएगा, कोई अब बहुत बड़ी भारी नहीं, हम तो यहाँ पे शैशवावस्था, किशोरावस्था और बाल्यावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, शैशवावस्था, छः से जीरो से छः, मतलब जन्म से छः, छः से बारह और बारह से अठारह, अठारह साल तक के बालक के बारे में अध्ययन कर रहे हैं। तो उस बालकों के लक्षण क्या होता है, बालक नवीन परिस्थितियों से शीघ्र समायोजन स्थापित कर लेता है। यानी एक बात बताऊं, एक बालक जो नई परिस्थितियां आती, नई परिस्थितियां का मतलब होता है एक छोटा बालक आया, उसको बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही, तो एक परिस्थिति आई भाई, एक चीज़ बहुत ज़्यादा, ओह गर्मी लग रही, गर्मी लग रही, मैं क्या करूँ। नहीं, अगर वो उनसे कम एडजस्टमेंट कर लेता है नवीन परिस्थितियों से, इस घर से, जैसे मम्मी पापा घर से अगर किसी मामा के घर पे गया, हो सकता है उसके मम्मी पापा के घर पे बहुत अच्छा है, खाने पीने का, रहने का सब कुछ अच्छा है, और अपने मामा के वहाँ पे गया, तो उस प्रकार की स्थितियाँ उसके वहाँ नहीं हो सकती। हो सकता है मैं भी दोनों में ऑपोजिट हो, है ना। तो वहाँ पे जाके वो ये नहीं कहता ओ मेरे घर पे तो इतना नहीं इतना नहीं, वो वहाँ पे जाके एडजस्टमेंट कर लेता है, वहाँ जैसा खाना मिलता है उसको खाता है और एक्सेप्ट करता है। उन परिस्थितियों से अगर वो तालमेल बिठा लेता है, इसका मतलब होता है मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति। नहीं तो ज़्यादा वो कहता है वो ऐसा कोई करना नहीं, तो इसका मतलब होता है वो मानसिक रूप से अस्वस्थ व्यक्ति है, आप उसे नहीं कह सकते वो इतरा रहा है, ध्यान रखिएगा। दूसरा, अच्छे मानसिक स्वास्थ्य का बालक अपने उद्देश्य को पूर्ण करने में सफल होता है। यानी अच्छा जो मानसिक स्वास्थ्य है, मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति है, अपने जितने भी उद्देश्य होते हैं उनको पूर्ण करने में क्या होता है, वो सफल होता है। जो भी उद्देश्य उसने प्राप्त किया, जैसे कि मुझे अभी हम अपने ट्वेल्थ की एग्ज़ाम में या अपने टेंथ की एग्ज़ाम में, छोटा बालक है थोड़ी थोड़ी देर थर्ड की एग्ज़ाम में मुझे अच्छे नंबर लाना है, तो वो क्या करेगा, पढ़ेगा, ठीक है। तो अपना जो उद्देश्य होता है वो अपने आप से जो उद्देश्य पूरा कर लेता है वो पूर्ण कर लेता है। और उसका शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा होता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जिस व्यक्ति का शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा होता है, शारीरिक स्वास्थ्य का मतलब होता है उसको ऐसा नहीं, बहुत सारे लोगों को तो बच्चों थोड़े थोड़े दिन में दस्ते लग जाती है, थोड़े थोड़े दिन में बुखार आ जाता है, वो सर दर्द होता है, उसके हाथ पैर दुखने लग जाते हैं। तो इस प्रकार का जो बालक होता है वो मानसिक रूप से अस्वस्थ, क्योंकि मानसिक रूप से अस्वस्थ व्यक्ति में ये सारे साइड इफेक्ट होते हैं, उसको दस्ते लगना, उसका पेट खराब होना, है ना, उसके प्रकार से बुखार आना उसको, है ना। तो इस प्रकार से उसके अच्छे शारीरिक स्वास्थ्य का लक्षण यही है, अच्छे मानसिक स्वास्थ्य का लक्षण यही है कि उसका शारीरिक स्वास्थ्य क्या होता है, अच्छा होता है। और लास्ट, आत्मविश्वास से पूर्ण होता है। ध्यान रखिएगा, उसके अंदर आत्मविश्वास होता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस। और सेल्फ कॉन्फिडेंस का मतलब क्या होता है, जैसे उसने बोला चलिए कुएं जाके ये टिफिन दे के आ जा, अरे कदी जाऊँगा क्या है ये इसका ऐसा, हाँ ठीक है बिल्कुल पापा दे के आ जाऊँगा, चलिए ऐसा करो। कभी कभी होता है ऐसा, कभी कभी अपन बोलते हैं कि बेटा ऐसा करो कि अभी पीपले जाके ये सामान लेके आ जाओ, वो कितनी बज रही है, नौ बज रही है, अब कब जाऊंगा ना, वो इस प्रकार से बात करता नहीं, हाँ पापा लेके आऊँगा। मतलब उसका अंदर क्या होता है, हर चीज़ को एक्सेप्ट करने की ताकत होती है और उसको आत्मविश्वास उसका पूर्ण होता है। तो जो सेल्फ कॉन्फिडेंस होता है वही व्यक्ति आगे जाके अपने मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति बनता है। और मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति, ध्यान रखिएगा, मैं आपको यह बोल रहा हूँ, मैं बाल विकास पढ़ा रहा हूँ, अगर आपके जितने भी घर में छोटे बच्चे हों, आप खुद, मैं तो कह रहा हूँ छोटे बच्चे नहीं, आप खुद भी अगर इन चीज़ों से शिकार तो नहीं, इन चीज़ों के बारे में धीरे धीरे आप अपने ऊपर कंट्रोल करके कर सकते हो। ध्यान रखिएगा, ये मानसिक रूप से अस्वस्थ व्यक्ति साइड इफेक्ट बीमारी होती है। जैसे मैं बताऊँ ना आपको, ये हार्ट अटैक की बीमारी हो गई, आपके पेट में दुखने की बीमारी हो गई, आपको चेस्ट पेन हो रहा है, छोटे मोटे पेन हो रहे हैं, आपको सर दर्द होता है, कई सारे माइग्रेन होता है, कई सारी चीज़ें छोटी छोटी होती है। ये जनरली हमारे दिन भर में हम लोगों को किस प्रकार से व्यवहार करते हैं उन्हीं के ऊपर डिपेंड होती है। तो इस प्रकार से आज आपने क्या सीखा, मानसिक स्वास्थ्य में रूप से बालकों के लक्षण सीखे आपने, कि उद्देश्य सीखे, उनकी परिभाषाएं सीखी और मानसिक स्वास्थ्य का एक सामान्य अर्थ सीखा। ठीक है, मैं आशा करता हूं कि ये चीज़ें आपको अच्छी तरह से समझ में आई होगी और चीज़ें नहीं। ठीक है, तो आज का इस सेशन यहीं पे ख़त्म करते हैं हम। बिल्कुल आगे जाके हम इसका मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति के बारे में हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे, हम इसकी विशेषताएं पढ़ेंगे, इस मानसिक रूप से अस्वस्थ व्यक्ति के लक्षण क्या-क्या होते हैं, मतलब क्या-क्या बीमारियां हो जाती है उनको, क्या मानसिक विकार हो जाते हैं और उन मानसिक विकार को दूर करने के क्या-क्या उपाय होते हैं, उनके बारे में पढ़ें। उसके बाद हमारा रहेगा व्यवहार संबंधी समस्या, यानी शैशवावस्था में मानसिक व्यवहार में जैसे अंगूठा चूसना है ना, अपने बिस्तर में मलमूत्र कर देना, इस प्रकार की चीज़ें हम आगे मानसिक व्यवहार संबंधी समस्या में पढ़ें। तो अभी तो हम मानसिक स्वास्थ्य पढ़ रहे हैं, उसके बाद व्यवहार पढ़ें, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये चैप्टर आपको अभी समझ में आ रहा होगा। कहीं भी कोई दिक्कत हो आप बताइए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, अच्छा बुरा आप जो सुझाव चाहते हैं वो सारी चीज़ें लिखिए, ठीक है। हम आपके साथ हैं, youth academy आपके साथ है, मैं आपके साथ हूँ। Okay, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।